आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे World War 1 के एक और genocide की। और World War 1 में जो genocide हुए थे वो बेसिकली तीन बहुत बड़े genocide थे, जिसमें मैं दो कवर कर चुका हूं और ये आखिरी है। वैसे ये genocide सीरीज है, मैंने बहुत सारे genocide कवर किए हैं, ठीक है, जितने भी अभी तक दुनिया में हुए हैं और अभी बहुत सारे कवर करने बाकी हैं। मैं genocide इसीलिए कवर करता हूं कि आप देखिए कि दुनिया में क्या हुआ था, और जो हिंसा को बहुत ज्यादा जस्टिफाई करते हैं, देखिए कैसे हिंसा की आंख फैलती है या हर किसी को अपने चपेट में ले लेती है। ये भेदभाव नहीं करती हिंसा जो है, इसीलिए अहिंसक बनो, गांधी जी के मार्ग पे चलो। तो आज हम greek genocide की बात करेंगे, साथ ही साथ हम greece और turkey की भी बात करेंगे, ठीक है, और पूरा बैकग्राउंड जानेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिड अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। StudyIQ के टैबलेट और पेन ड्राइव कोर्सेज हर एग्जाम्स के लिए आते हैं। आप इन नंबर्स पर कॉल करिए, वेबसाइट विजिट करिए। अब मैं ट्विटर पे भी आ गया हूं दोस्तों, ये रही मेरी आईडी और आप ट्विटर पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों ये है एंशिएंट greek एम्पायर। मैं आज आपको पूरा greece ही समझा देता हूं, ठीक है। अगर हम greek एम्पायर की बात करें, देखिए दुनिया में बहुत बड़े-बड़े एम्पायर आए हैं, ठीक है। ये मैंने जब पाइथागोरस की बायोग्राफी रिव्यू की थी तब भी आपको बताया था, उसमें एक था greek एम्पायर, ठीक है। greek एम्पायर अलेक्जेंडर जब आए, मैसिडोनियन किंग अलेक्जेंडर, जिसकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, तो अलेक्जेंडर जब आया और उसने एक सिरे से जीतना शुरू किया तो वो भारत तक आ गया था। ये देख रहे हैं ना, भारत, भारत के इस हिस्से को उसने जीत लिया था। तो greek एम्पायर पूरे मिडिल ईस्ट को कवर करते हुए, पूरे पर्शिया को कवर करते हुए इधर भारत तक आ गया था, ठीक है। और जब अलेक्जेंडर की मौत हुई, उसके बाद हम देखते हैं कि अलेक्जेंडर के जो गवर्नर थे, जो अलेक्जेंडर ने एरिया जीते थे, वो उसके गवर्नर्स ने बांट लिए, और यहां से शुरुआत होती है सेल्यूसिड किंगडम या फिर हेलेनिस्टिक पीरियड की। और उसके बाद फिर एक रोमन, एक और बहुत बड़ा एम्पायर, रोमन एम्पायर का उदय होता है, और अल्टीमेटली ये सब कुछ बाइजेंटीन एम्पायर के अंदर आ जाता है, ठीक है। तो बाइजेंटीन एम्पायर का अंत कब हुआ? जब ottoman empire का उदय हुआ, और यहीं से ही प्रॉब्लम की शुरुआत हो जाती है। greek एम्पायर एक समय पे बहुत बड़ा एम्पायर था, बहुत सारे एम्पायर पैरेलली चल रहे थे। दोस्तों क्रोनोलॉजी क्या है? सबसे पहले लोग आए, मतलब इंसान आया, अफ्रीका में इंसान, out of Africa theory, Africa से बाहर निकला वो। उसके बाद उसने एग्रीकल्चर सीखा, उसने कृषि सीखी, उसने domestication of animals, domestication of agriculture सीखा, फिर उसने पानी को ढूंढा, ग्रुप बनाया, ट्राइब्स में लोग रहने लगे, और उसके बाद फिर सभ्यताओं का उदय हुआ। इन्हीं ट्राइब्स ने सभ्यताओं को बनाया, ठीक है। और फिर बहुत बड़ी बड़ी सभ्यता नदी के किनारे उभरी। चार, चार सबसे पुरानी सभ्यता जो है और सबसे बड़ी सभ्यता Indus valley civilization, Mesopotamian civilization, Egyptian civilization और चाइनीज सिविलाइजेशन। और उसके बाद इन्हीं सभ्यताओं में से एम्पायर्स का उदय हुआ।
ठीक है, तो greek एम्पायर एक बहुत बड़ा था, इधर पैरेलली एक और बहुत बड़ा एम्पायर है, पर्शियन एम्पायर भी यहां पे चल रहा है पूरा का पूरा। पर्शियन एम्पायर भी पूरा इसने सीरिया, इजिप्ट अपने कब्जे में ले लिया था। और पर्शियन एम्पायर और greek एम्पायर में तो कितने सालों तक जंग चली है। 300 आपने मूवी देखी ना, वो क्या थी? पर्शियन एम्पायर और greek एम्पायर के बीच में तो लड़ाई थी, और एक बार भी पर्शियन एम्पायर greek को हरा नहीं पाया। उल्टा greece ने पर्शिया को हरा दिया, अलेक्जेंडर ने पूरे पर्शियन एम्पायर को ध्वस्त कर दिया। हालांकि बहुत बात की बात है, ठीक है। तो ये सब कुछ हुआ और इधर रोमन एम्पायर भी चल रहा था, लेकिन दिक्कत तब हुई जब ottoman empire ने सब कुछ अपने कब्जे में ले लिया। फिफ्टींथ सेंचुरी, मिड फिफ्टींथ सेंचुरी, चौदह सौ तिरपन आते आते ottoman empire ने ये पूरा का पूरा एरिया अपने कब्जे में ले लिया और बाइजेंटीन एम्पायर को भी खत्म कर दिया। तो ottoman empire 1923 तक रहता है, World War 1 तक, क्योंकि World War 1 में क्या हुआ दोस्तों, हम World War 1 की ही बात करेंगे। World War 1 में दो पावर्स थी ना, ठीक है, एक थी सेंट्रल पावर्स जिसमें हमारा ऑस्ट्रिया हंगरी, जर्मनी और ऑटोमन, बेसिकली ये दो मेन थे, जर्मनी और ऑटोमन, ये एक तरफ से लड़ रहे थे और बाकी पूरी दुनिया एक साइड थी, पूरी दुनिया एक साइड थी, जिनको हम एलाइड पावर्स कहते हैं। और अल्टीमेटली एलाइड पावर जीती, और जब एलाइड पावर जीती तब ottoman empire को तोड़ के turkey बना दिया गया, और turkey बाद में एक रिपब्लिक हो गया। केमल पाशा एतातुर्क, जिनको फादर ऑफ turkey बोला जाता है, उनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू किया, आप देखिएगा, ये चीज आप समझे। अब ये देख लीजिए आप greece, ये आज का greece है, बहुत सारे आइलैंड है, बेसिकली greece एक आर्कीपेल्गो है, ठीक है, देख सकते हैं आप greece बहुत सारे, और ये है इधर आइनियन सी, ये एगॉन सी, ये मेडिटरेनियन रीजन। मेडिटरेनियन रीजन के लिए हमेशा से ही जंग छिड़ी हुई है, आज तो नहीं, लेकिन एंशिएंट एम्पायर की बात करें तो ये मेडिटरेनियन रीजन को हर कोई कब्जे में लेना चाहता था, क्योंकि पूरा ट्रेड यहां से कंट्रोल होता था, और जहां से ट्रेड कंट्रोल होता है, greece एम्पायर या कोई भी एम्पायर इतना फ्लरिश इसलिए हुआ क्योंकि ट्रेड बहुत बढ़िया होता था। समुद्र का जिसको एक्सेस होगा, सी का जिसको एक्सेस होगा, वो तो फलेगा ही, वो एम्पायर तो बढ़ेगा ही आगे। क्यों? क्योंकि ट्रेड बहुत अच्छे से होगा ना, एक्सपोर्ट इंपोर्ट, समुद्री रास्ता ही तो था, या तो आप समुद्र से भेजेंगे सामान या फिर आप जमीन से भेजेंगे। तो आप देख सकते हैं ये तीन बड़े बड़े जो समुद्र है, Aegean Sea, Ionian Sea, Mediterranean Sea, ये greece को सराउंड करता है, और बहुत सारे आइलैंड है greece में। और ये आइनियन स्कूल ऑफ थॉट तो यहां से निकला, आज से ढाई हजार साल पहले बहुत, बहुत सारे फिलोसफर इधर से, ये जो आइनियन आइलैंड्स आप देख रहे हैं ना, यहां से बहुत सारे फिलोसफर्स का जन्म हुआ। ये समोस जो आप देख रहे हैं, समोस आइलैंड, ठीक है, एगॉन सी वाला, ये वाला, ये देखिए यहां पे पाइथागोरस जन्मे। तो बहुत सारे एंशिएंट greek फिलोसफर्स की बायोग्राफी मैंने रिव्यू किया, आप जरूर देखिएगा। और ये देखिए turkey से लगता है greece, ठीक है ना, ये turkey से लगता है, और यहीं से प्रॉब्लम शुरू हुई, क्योंकि हम देखते हैं कि जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा बहुत सारे greek turkey में आने लगे।
माइग्रेशन होने लगा। भाई माइग्रेशन कहां होगा? जो बॉर्डर स्टेट्स होंगे वहीं पे ही तो माइग्रेशन होगा। और यहीं से ही greek genocide की नींव पड़ गई। ottoman empire का जब उदय हुआ दोस्तों, तो ottoman empire ने सब कुछ अपने कब्जे में ले लिया। चलिए पहले मैं turkey को भी दिखा देता हूं, ये देख लीजिए, ठीक है, ये turkey है। तो ये पूरा एनाटोलिया रीजन या जिसको एशिया माइनर भी बोला जाता है, turkey जो है एक तरीके से गेटवे है यूरोप और एशिया का। turkey आधा यूरोप में इस्तानबुल देख रहे हैं ना ये वाला इस्तानबुल जो है वो turkey का सबसे बड़ा शहर है, जो कि आधा यूरोप और आधा एशिया में है। और turkey की कैपिटल है अंकारा, ठीक है, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। और ये लेक वैन बहुत बड़ी, इधर से ही फिर बहुत सारी नदियां भी निकलती हैं, टिग्रिस, यूफ्रेट्स, ठीक है। तो दोस्तों हम ये देख रहे हैं कि जब ottoman empire का उदय हुआ तो उसने सब कुछ अपने कब्जे में ले लिया, लेकिन ottoman empire के अंदर बहुत सारे ग्रीक्स भी रहते थे, क्योंकि जब माइग्रेशन हुआ तो बहुत सारे ग्रीक्स जो है वो यहां पे इस एनाटोलियन रीजन में आके सेटल हो गए। और ये वाला जो रीजन था मैंने आपको बताया था, जब खैर मैंने बताया वैसे नहीं था, अभी मैं जब ग्रेटेस्ट एम्पायर्स के बारे में बताऊंगा तब आपको पता चलेगा। ये वाला जो रीजन है, जो turkey का एनाटोलिया रीजन है, यहां पे मिनरल्स बहुत मिलते थे, खनिज बहुत मिलते थे, और इस, इसी रीजन के लिए बहुत ज्यादा जंग होती थी। हर एम्पायर ये चाहता था कि एनाटोलिया उनके पास रहे, और greek एम्पायर ने इसकी शुरुआत कर दी, ठीक है। लेकिन ottoman empire ने फिर बाद में इस पूरे रीजन पे रूल किया। और जब यहां पे greek क्रिश्चियंस आए तब बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई, क्योंकि ऑटोमन्स तो बेसिकली मुस्लिम्स थे, वो तो टर्क्स थे, ठीक है। तो बेसिकली यहां पे रूल कौन कर रहा है? यहां पे मुस्लिम्स रूल कर रहे हैं, जो कि मेजोरिटी में। अब जाहिर सी बात है कि जब बाइजेंटीन एम्पायर के अंदर greek एम्पायर आया, या कि पूरा का पूरा greece आया, तो बाइजेंटीन एम्पायर का ऑफिशियल रिलीजन क्या था? रोमन एम्पायर का ऑफिशियल रिलीजन क्या था? क्रिश्चियनिटी। आप समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूं? क्रिश्चियनिटी यहां पे ऑफिशियल रिलीजन था। तो जब ये लोग माइग्रेट किए इधर एनाटोलिया रीजन में, तो लोग तो आए ही, ग्रीक्स तो आए, साथ ही साथ अपने रिलीजन को भी लेके आए, क्रिश्चियनिटी को भी लेके आए यहां पे, और क्रिश्चियनिटी को भी फैलाना शुरू किया। लेकिन जब ottoman empire का उदय होता है और जब, जब ottoman empire सब कुछ अपने कब्जे में ले लिया, तो उनका तो प्रोमिनेंट रिलीजन था मुस्लिम्स, वो तो इस्लाम को फॉलो करते थे। तो यानी कि ये जो क्रिश्चियंस है इस रीजन में हो गए माइनॉरिटी में, और जो मुस्लिम्स है वो मेजोरिटी में हो गए। बहुत सारे क्रिश्चियन जो है वो इस्लाम में कन्वर्ट हो गए, ठीक है। हालांकि ये जो ottoman empire था, आप ये मत सोचिएगा बड़ा क्रूर एम्पायर था, ऐसा नहीं है। ottoman empire एक बहुत ही लिबरल एम्पायर था, बहुत ही बढ़िया एम्पायर था, ठीक है ना। ये बिल्कुल भी बहुत क्रूर एम्पायर नहीं था, ठीक है। हाँ, यहां पे रिस्ट्रिक्शंस थे, लेकिन अगर हम बात करें और इस्लामिक कंट्रीज की, तो यहां पे turkey में आप देखेंगे कि ये बिल्कुल यूरोप जैसा ही कल्चर है यहाँ पे, ठीक है। बहुत ज्यादा औरतों को राइट्स यहाँ पे मिले हुए हैं और इंसानों को काफी राइट्स हैं यहाँ पे, और याद से नहीं जब से ottoman empire का उदय हुआ है, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम शुरू होती है दोस्तों World War 1 में, ठीक है। अब ये मैंने आपको पूरा बैकग्राउंड बता दिया कि किस तरीके से ग्रीक्स यहां पे रहते थे और बेसिकली क्रिश्चियंस थे, ठीक है। बहुत सारे ग्रीक्स ने इस्लाम को भी ग्रहण कर लिया था, क्योंकि उस समय जो माइनॉरिटीज थी, अगर आप इस्लाम फॉलो नहीं कर रहे हैं तो आपके ऊपर टैक्स बहुत ज्यादा लगाएंगे और आपको परेशान करेंगे, तो इसलिए बहुत सारे लोगों ने इस्लाम को भी ग्रहण कर लिया, ठीक है।
तो उस समय World War 1 तक दोस्तों बहुत सारी माइनॉरिटीज इस पूरे एनाटोलियन रीजन में रहती थी। मेन थे मुस्लिम्स, वो मेजॉरिटी में थे, बाकी पॉन्टिक ग्रीक्स जो पॉन्टिक एरिया में रहते हैं, क्वाकसस, ठीक है, फिर उसके बाद आर्मीनियंस, armenian genocide तो दोस्तों मैंने उस पर पूरा सेपरेट लेक्चर लिया है। कुर्द्स रहते थे जिनका अभी turkey से काफी ज्यादा झगड़ा चल रहा है। जॉर्जियंस रहते थे, जॉर्जिया की जो बाउंड्री है वो turkey से लगती है। सर्कैसियंस रहते थे जो World War 1 में, देखिए World War 1 में सार्केसियंस और कुर्द जो है वो लॉयल थे ottoman empire के, और आसीरियंस, आसीरियंस रहते थे, आसीरियन genocide, armenian genocide और greek genocide. इसमें armenian और आसीरियन genocide में कवर कर चुका हूं, और बाद में greek genocide, ये World War 1 में हुए थे, तीन genocide मेन है। और ज्यूज रहते थे जिनको तो 2000 सालों से प्रोसिक्यूट किया जा रहा है, हिस्ट्री ऑफ ज्यूज मैंने कवर किया है, और लास्ट पीपल रहते थे, और भी थे, और भी माइनॉरिटीज में थे, लेकिन ये मेन ग्रुप्स थे, समझ रहे हैं। अब जब World War 1 शुरू हुआ, ठीक है, तब यहां पे ऑटोमन्स को क्या लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि जो लोग माइनॉरिटी में हैं, स्पेशली आर्मीनियंस, आर्मीनियंस पे, आर्मीनियंस को यहां पे सिस्टमैटिकली मारा गया, क्योंकि डर यही था ऑटोमन्स को कि जो लोग हमारे यहां हैं और आर्मीनियंस पे, क्रिश्चियंस पे हम बहुत सालों से ये यहां पे इनका प्रोसिक्यूशन चालू है और बहुत इनको परेशान, इनको सेकंड क्लास सिटीजन ट्रीट किया जाता था, तो कहीं ऐसा ना हो कि ये लोग एलाइड पावर से जाके मिल जाए, और यही हुआ। आर्मीनियंस ने साफ साफ बोल दिया कि हम तो आपका साथ नहीं देंगे, हम एलाइड पावर्स का साथ देंगे। एक देश में एक कम्युनिटी रह रही है, युद्ध हो रहा है, और वो कम्युनिटी कह रही है कि हम आपका साथ नहीं देंगे, हम उस देश का या उन देशों का साथ देंगे जो आपके खिलाफ लड़ रहे हैं, तो आपको क्या लगता है क्या होगा? खत्म कर दिए जाएंगे। और आर्मीनियंस के साथ यही हुआ, बुरी तरीके से इनको मारा गया, लेकिन साथ में ग्रीक्स भी निपट गए और असीरियंस भी निपट गए। इन दोनों को भी साथ में निपटाया यहां पे turkey ने, हालांकि मतलब ऑटोमन ने, हालांकि ottoman empire आर्मीनियंस को छोड़ दे, बाकी ग्रीक्स और आसीरियंस को सिस्टमैटिकली नहीं मारा। आसीरियंस और greek को मारने के लिए इनकी कोई ऑफिशियल पॉलिसी नहीं थी कि मारना है, लेकिन आर्मीनियंस को मारने के लिए ऑफिशियल पॉलिसी थी कि इनको तो हम मारेंगे। ये अपने आप को बहुत बड़ा समझ रहे हैं और ये बोल रहे हैं कि हम एलाइड पावर से मिलेंगे, इनको तो छोड़ा नहीं जाएगा, वरना बहुत तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। अगर इधर एलाइड पावर जीत जाएगी, ज्यादातर ऑटोमन ये भी समझ रहा था कि इसमें अगर जो माइनॉरिटीज है वो एलाइड पावर्स का साथ देंगी, तो मान लीजिए अगर एलाइड पावर जीत गई तो जो ऑटोमन का बहुत बड़ा एरिया है वो इनके पास चला जाएगा, क्योंकि यहां पे हर कोई अपनी जमीन की मांग कर रहा है। armenian चाह रहे कि हमारा अलग देश हो, और आज अलग, अलग देश भी है। कुर्द चाह रहे हैं हमारी अलग जमीन हो, ज्यूज तो कब से चाह रहे हैं। तो यहां पे हर कम्युनिटी अपनी अलग जमीन, अपने अलग देश की मांग कर रहा था। और यही बहुत बड़ा डर था ottoman empire का World War 1 में कि कहीं हम हार गए तो ये सब के सब जमीनें ले जाएंगे, इससे अच्छा इन सबको खत्म कर दो, निपटा दो, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, सबको लाइन से निपटा दो। और उसके बाद ये मौत का तांडव शुरू होता है।
ऑटोमन की आर्मी, ऑटोमन की आर्मी थी, इरेगुलर ज्यादा थे। इरेगुलर्स मतलब वो है कि जो प्रोफेशनल नहीं होते हैं, इधर उधर से बुला लिया, गुंडों को बुला लिया, मारो। इससे दो चीजें होती है। सबसे पहली बात यह होती है, इरेगुलर्स का काम बहुत होता है। आप देखेंगे इस तरीके के genocide में बहुत सारे इरेगुलर्स, मतलब जो प्रोफेशनल नहीं होते हैं, जो आर्मी का पार्ट नहीं होते, जो मतलब पर्दे के पीछे से काम करते हैं, इनका दो काम होता है। और ये सरकारों को कैसे मदद करता है, देखिए, अगर इरेगुलर्स को पकड़ा, मान लीजिए अगर इरेगुलर्स पकड़ लिए गए, तो सरकार पल्ला झाड़ लेती है कि हमारा इनसे कोई लेना देना नहीं, जैसे पाकिस्तान करता है। पाकिस्तान ने भी जब कश्मीर war हुआ था तो उसने बहुत सारे इरेगुलर्स भेजे, 1965 में बहुत सारे इरेगुलर्स भेजे। क्यों? क्योंकि जैसे ही इरेगुलर्स पकड़े जाएंगे वो अपना पल्ला झाड़ लेगा कि हमको इनसे लेने ही देना नहीं है, हम नहीं जानते ये कौन है, ये हमारे लिए काम ही नहीं करते, सीधी बात। तो फिर कार्रवाई नहीं होगी, कार्रवाई नहीं होगी तो बच के निकल जाएगा देश। यही turkey करता था। और turkey का यही दो था, greek genocide पर उसने यही दो चीजें की। greek को भी उन्होंने सोचा कि सबक तो सिखाएंगे, ये जो कम्युनिटी है ये भी बहुत ज्यादा उछल रही है, इसको भी सबक सिखाएंगे। तो greek में यही चीज थी कि जैसे ही पकड़े जाएं तुरंत हमको कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी नहीं है। एक तो रिस्पॉन्सिबिलिटी, दूसरा कि हमको हमेशा यह दिखाना है कि हमको पता ही नहीं था ऐसा कुछ हो रहा है। और ये चीज करने में ऑटोमन कामयाब रहा। लेकिन जब World War 1 खत्म हुआ तब कहां बच के जाओगे, जो पाप किए उसका हिसाब तो देना ही पड़ेगा। तो ये सब कुछ हो रहा था। अब हम ये देखते हैं कि जो ग्रीक्स थे वो ज्यादातर क्रिश्चियंस थे और उनको घेर घेर के मारा जा रहा था, गांव के गांव बर्बाद कर दिए दोस्तों। जहां पे ग्रीक्स रहते थे वहां पे मारना शुरू कर दिया, सबको मारा गया। ठीक है, अब जब ये बहुत ज्यादा होने लगा दोस्तों, ठीक है, ये सब मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूं तो अब इसको हम नहीं बताएंगे, ठीक है। तो अब जब बहुत ज्यादा ये सब कुछ होने लगा तो दिक्कत बहुत ज्यादा हो गई, क्योंकि हम ये देखते हैं कि देशों ने भी अब इसको रिकॉग्नाइज करना शुरू कर दिया। न्यूयॉर्क टाइम्स में आर्टिकल आया कि ग्रीक्स को मारा जा रहा है, और भी मीडिया ने बताया कि यहां तो पूरा genocide कत्लेआम चालू है। तो क्या करें, बड़ी दिक्कत, तो क्या करें। तो यही था कि यहां पे greece सरकार ने आनन फानन में एक्शन लिया, greece ने एक्शन लिया। और सबसे पहले तो था कि एक्सचेंज प्रोग्राम चलाए। दूसरा यह था कि कुछ देशों ने, स्पेशली वेनेजुएला ने बोला कि अगर आप ऐसे ही ग्रीक्स को मारते रहेंगे तो हम मुस्लिम को भी मारेंगे। तो यह भी खतरा था ottoman empire की, ऐसा ना हो कि हमारी कैंपेन्स की वजह से मुस्लिमों पे, भाई देखो लोगों की क्या गलती है, या उन, तो लोग क्या करें, अब जो सरकार आदेश देगी उसको मानना है, ठीक है। तो यहां पे यह भी तो ottoman empire को कही कि पूरी दुनिया के मुस्लिमों को ना मारा जाने लगे, तो इसमें भी थोड़ा सा ही एहतियात। लेकिन यहां पे ऑटोमन का सीधा था कि ये सब चीजें बात की बात है, लेकिन अभी जो हमको करना है वो करना है। और 1914 World War 1 जब शुरू होता है, ये अटैक्स जो है वो शुरू होने लगे, ठीक है। इरेगुलर्स ने सबको पकड़ा, ऐसे क्रिश्चियंस को बिल्कुल ऐसे राउंड में ले लेते थे और सबको मार देते थे, चर्चेस को जला देते थे, डेथ मार्चेस होते थे। डेथ मार्चेस तो बहुत ज्यादा फेमस है, ठीक है, जिनेवा कन्वेंशन के हिसाब से बिल्कुल गलत है। डेथ मार्चेस क्या है कि अगर कहीं पे डिपोर्ट करना है, कहीं एक कम्युनिटी को खतरा लग रहा है, कहीं उसको डिपोर्ट करना है, कैंप्स में ले जाना है, ट्रांसपोर्ट से नहीं ले जाते थे, ट्रक से नहीं ले जाते थे, पैदल ले जाते थे।
पैदल ले जाते थे, छह सात दिन का सफर होता था, बिना खाए पिए मर जाते थे। कितने लोग दोस्तों ये डेथ मार्चेस में, World War 1 में डेथ मार्चेस में निपटे हैं। खाना नहीं मिलता था, पैदल चले जा रहे हैं, आधे लोग बीमारी से मर गए, कुछ लोगों ने अटैक कर दिया, कोई ट्राइब ने अटैक कर दिया, कहीं कुर्द ट्राइब अटैक कर रही है, उनको मार दिया, ये सब होता था। ठीक है, तो ये चीज है। लेकिन greece ने फिर बोला कि कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, एक्सचेंज प्रोग्राम चलाओ और जितने भी ग्रीक्स वहां पे रहते हैं उनको लेके आओ, वरना तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। चार सालों तक तो जब तक World War खत्म, World War 1 खत्म नहीं हुआ, डिस्पाइट की बहुत ज्यादा ट्राई किया ग्रीक्स ने और दुनिया ने भी ट्राई किया, ग्रीक्स को मारा जाता रहा, ऑटोमॉन्स ने मारा बहुत बुरी तरीके से। कुछ हम देखते हैं कि ग्रीक्स ने, कुछ ग्रुप्स ने यहां पे इंसर्जेंट ग्रुप बना लिए, ठीक है, स्पेशली पॉन्टिक ग्रीक्स जो पॉन्टिक, पॉन्टिक रीजन में रहते थे, पॉन्टिक एरिया में रहते थे, pontos एरिया जिसको बोला जाता है, वहां पे इंसर्जेंट ग्रुप्स बन गई, ये रिबेल हो गए कि हम अगर हमको आप ऐसे मार रहे हैं तो फिर हम भी आपके खिलाफ लड़ेंगे। तो यहां पे दोनों में युद्ध भी हुआ, ग्रीक्स ने लड़ाई लड़ी और रशिया जो है, रशियन आर्मी जो है, ये पॉन्टिक ग्रीक्स को वेपन सप्लाई कर रही थी। तो हम देखते हैं कि यहां पे बहुत ही बहादुरी से लड़ाई लड़ी, लेकिन ottoman empire के सामने ज्यादा टिक नहीं पाए, ठीक है। और 18,000 ये इतनी आर्मी जो है वो पहुंच गई थी अगर हम बात करें, ठीक है। फिर दोस्तों 1914 से लेकर 1922 तक चला और ऐसा बोला जाता है कि ये 3 लाख से 7.5 लाख बीच में आंकड़ा है ये, ठीक है। इतने ग्रीक्स को मारा गया। इधर पैरेलली आर्मीनियंस का तो genocide चालू ही है, आसीरियंस को तो मारा ही जा रहा है, साथ में ग्रीक्स को भी निपटा दिया गया। जो भी माइनॉरिटीज में थे, जो ottoman empire का साथ नहीं दे रहा है, स्पेशली क्रिश्चियंस, उनको खत्म कर दो, उनको तो छोड़ना ही नहीं है, ठीक है। अब कैजुअलिटी की बात करें दोस्तों तो यहां पे अलग-अलग आंकड़े सामने आते हैं, लेकिन एक चीज तो तय है कि ये 3 लाख से 6 लाख के बीच में आंकड़ा जो है वो कुछ ठहरता है, ठीक है। ज्यादातर हिस्टोरियंस और ज्यादातर जो स्कॉलर्स है वो यही बताते हैं। अब उसके बाद एक पॉपुलेशन एक्सचेंज प्रोग्राम भी चला 1923 में, बाकायदा एक पॉपुलेशन एक्सचेंज प्रोग्राम भी चलाया, ठीक है। और इस पॉपुलेशन एक्सचेंज प्रोग्राम की बात करें तो उसमें यही कि आप जो है, आपके यहां जो भी ग्रीक्स है वो आप हमको सौंप दो, ये greece ने बोला, और इधर जो greece में मुस्लिम्स रहते हैं वो turkey को सौंप दो। तो ये पॉपुलेशन एक्सचेंज प्रोग्राम 1923 में बहुत ज्यादा पॉपुलर हुआ था, ठीक है। और उसके बाद लगभग, अ, 15 लाख ग्रीक्स जो है वो greece में गए और इधर 4 लाख जो मुस्लिम्स हैं वो turkey में गए। तो ये पॉपुलेशन, ताकि अब और ज्यादा इनको ना मारा जाए, इसलिए था। अब आप सोचेंगे कि क्या किसी के ऊपर कार्रवाई हुई? नहीं। ट्रीटी ऑफ सेवियर साइन हुई तो उसके आर्टिकल 142 में लिखा था कि war क्राइम्स जिस जो भी ये genocide में जिसने भाग लिया उसके ऊपर मुकदमा होगा, लेकिन इसको turkey ने कभी रेटिफाई नहीं किया और बाद में इसको ट्रीटी ऑफ लुजियाना से रिप्लेस कर दिया, ठीक है।
तो ज्यादा तो war क्राइम्स नहीं हुआ। और अभी भी turkey जो है वो इनको रिकॉग्नाइज नहीं करता है armenian genocide, उसको वो बोलता है हमको पता ही नहीं था ये सब क्या हुआ, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, लोग आए इरेगुलर्स ने मारा तो इसमें हम लोग कहां पे हैं, लेकिन सच्चाई तो सबको पता है। तो ये लेक्चर था और ये World War 1 के सारे genocide जो है वो पूरे हो गए। मैं ये इसलिए ये जो genocide सीरीज है मैं इसीलिए ये लेक्चर्स आपके सामने लेके आता हूं कि आप देखिए कि दुनिया में क्या-क्या हुआ है, कितना काला इतिहास रहा है हमारा, कितने लोगों को, ये बोलने में आपको अजीब लग रहा होगा लेकिन जब लोगों को मारा जाता है उनकी चीखें और किस तरीके से पूरी की पूरी कम्युनिटी जो है वो खत्म हो जाती है, ये बड़ा दर्दनाक है। और ऐसा कभी फ्यूचर में ना हो और कभी भी हिंसा को जस्टिफाई मत करिए, ये विनती आप सबसे। तो ये लेक्चर था, आई होप आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri.